पहले तो ये बोला कि फिर्म घटिया है, सरदर्ध है, टाइम पास है, लेकिन जिसने सलार का थेटर एक्सपिरिंस फिल किया, उसने अपने दोस्तों को भी थेटर भेज दिया, ये आइडिया नहीं चला तो कलेक्शन के पीछे पड़ गए, कितना असली, कितना नकली, सिंपल बात है, अगर सलार का कलेक्शन फेक है, तो क्या सबूत है आपके पास कि बागी मूवीज जो इंटरनेशनल बिजनिस दिखाती है, वो हमेशा असली ही होता है, है कोई सबूत तो भेज देना, लेकिन किसी को इस तरह इंफ्लूएंस करना, कि वो फिल्म का नाम सुनते ही अ पूरे साल में जितना हेट बाकी सारी मूवीज को एक साथ मिला के भी टोटल नहीं मिला होगा, उससे कई जाधा नेगेटिविटी फैलाई जा रहे है प्रभास की फिल्म सलार के लिए, और honestly सलार का एलिवेशन प्लस प्रेजेशन केजेफ से भी 4 लेवल उपर का है, तो फ पूरे इंडियन सिर्मा का CEO बना दिया, सलार एक हाई-फाई बड़े स्केल की फिल्म है बॉस, इसलिए पैसा पानी की तरह भाया गया है, जिस वज़े से इसका बजट ऑल्मोस 400 करोड है विद प्रभास की सेलरी, तो फिर ज़रा आपका जनल नॉलिज जी के दुरूस कर द टोटल सब को जोड जार के सलार ने ऐसा रिकॉर्ड बनाया है, कि अभी इस वक्त जब आप ये विडियो देख रहे हो न, लाइव, प्रभास की फिल्म वर्ल्ड वाइट 5 सेंचुरी मार चुकी है लगा था, माने 5 दिन 500 करोड, सच बोला था प्रशान नील ने, 2023 साल नहीं सलार होगा है, और शौकिंग चीज़ ये है कि इतनी जादा नेगेटिविटी प्लस बहुत ही कम नंबर ओफ शोस के बावजूद, 70 करोड बिजनिस हिंदी बेल्ट से आया है, नेट फिगर्ज बस यही तो है वो असली गेम, जिस वज़े से चारो तरफ सलार के पीछे पड और हैरान करने वाली बात ये है कि 25 दिसंबर माने क्रिस्मस वाले दिन सलार ने हिंदी मार्केट में ओल्मूस 15 करोड का बिजनिस किया, जबकि डंकी शारुख खान दर बादशा की फिल्म जो नौर्ट बेल्ट में काफी बड़े स्केल पे रिलीज हुई है, उसने 23 करोड कुछ समझे आप, शोज में फर्क बहुत बड़ा है, लेकिन कलेक्शन में सिप 8 करोड का अंतर है गया, ये बहुत पॉजिटिव सिगनल है सलार के फ्यूचर के लिए, इससे बहुत बड़ा जटका लगा है बॉलिवुड फिल्म इंडस्ट्री को, उनका सिंगल होर्स रेस गेम अब ऑफिशिली खतम हो गया, क्योंकि नया घोडा रेस में एंट्री माट चुका है, नॉर्थ वर्सिस साउथ का डिबेट, जो सिनिमा में हम लोग सोचते हैं कि अब आल्मूस्ट खतम हो गया है, वो बॉस परदे के पीछे एकड़म पीक पर चालू है, जिसे चलो ना, 2021 में आई थी पुषपा, जिसकी following आज के time में सिर्फ इंडिया नहीं पूरी दुनिया में पहुंच गई है, लेकिन हिंदी बेल्ट में उसको मिला only 100 करोर, वो भी एक time पर असंभव था, क्योंकि फिल्म के खिलाफ खतरनाथ negativity उस time भी फैलाई गई थी, और जी हाँ, एक भी नहीं, multiplex 100% shows गनपत को चले गए थे, अगर यही कोई south नहीं, not actor की film होती, तो ऐसा सपने में भी possible है, कि उसको पूरे not belt में एक भी multiplex screen ना मिले ही, इसलिए दुर घटना से देर भली, जिस विज़से सलार को रोकना बहुत जरूरी हो गया है boss, लेकिन जैस इस future में 3-4 movies के साथ repeat होती है, तो Bollywood movies का screen count बहुत जादा impact हो जाएगा, plus south movies north के साथ clash करने से डरिंगी भी नहीं, और theater owners तो वो film चलाएंगे, जो भी लेकर आएंगी, वरना थोड़ा सा इंतिजार करिये, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, take care, bye